सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल के बटन को दबाइए और latest news सबसे पहले पाइए।
प्रधानमंत्री जी, मैं पूना से अपर्णा बोल रही हूँ। मैं अपनी एक सहेली के बारे में बताना चाहती हूँ। वह हमेशा लोगों की मदद करने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी एक आदत देखकर मैं हैरान हो जाती हूँ। मैं एक बार उसके साथ शॉपिंग करने मॉल गई थी। एक साड़ी पर उसने दो हजार रुपए बड़े आराम से खर्च कर दिए और पिज्जा पर चार सौ पचास रुपए। जबकि मॉल तक जाने के लिए जो ऑटो लिया था, उस ऑटो वाले से बहुत देर तक पांच रुपए के लिए मोल-भाव करती रही। वापस लौटते हुए रास्ते में सब्जी खरीदी और हर सब्जी पर फिर से मोल-भाव कर चार पांच रुपए बचाए। मुझे बहुत बुरा लगता है। हम बड़ी-बड़ी जगह एक बार भी बिना पूछे बड़े-बड़े भुगतान कर देते हैं और हमारे मेहनतकश भाई बहनों से थोड़े से रुपयों के लिए झगड़ा करते हैं, उन पर अविश्वास करते हैं। आप अपनी मन की बात में इस बारे में जरूर बताएं।
अब ये फ़ोन कॉल सुनने के बाद मुझे पक्का विश्वास है कि आप चौंक भी गए होंगे, चौकन्ने भी हो गए होंगे और हो सकता है आगे से ऐसी गलती न करने का मन में तय भी कर लिए होंगे। क्या आपको नहीं लगता है कि जब हम हमारे घर के आस-पास कोई सामान बेचने के लिए आता है, कोई फेरी लगाने वाला आता है, किसी छोटे दुकानदार से, सब्ज़ी बेचने वालों से हमारा संबंध आ जाता है, कभी ऑटो-रिक्शा वाले से संबंध आता है, जब भी हमारा किसी मेहनतकश व्यक्ति के साथ संबंध आता है तो हम उससे भाव का तोल-मोल करने लग जाते हैं, मोल-भाव करने लग जाते हैं। नहीं इतना नहीं, दो रुपया कम करो, पांच रुपया कम करो। और हम ही लोग किसी बड़ी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो बिल में क्या लिखा है देखते भी नहीं है, धड़ाम से पैसे दे देते हैं। इतना ही नहीं, शोरूम में साड़ी खरीदने जाएँ, कोई मोल-भाव नहीं करते, लेकिन किसी गरीब से अपना नाता आ जाए तो मोल-भाव किए बिना रहते नहीं हैं। गरीब के मन को क्या होता होगा, ये कभी आपने सोचा है? उसके लिए सवाल दो रुपये पांच रुपये का नहीं है। उसके हृदय को चोट पहुँचती है कि आपने, वो गरीब है इसलिए उसकी ईमानदारी पर शक किया है। दो रुपया पांच रुपया आपके जीवन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपकी ये छोटी सी आदत उसके मन को कितना गहरा धक्का लगाती होगी, कभी सोचा है? मैडम, मैं आपका आभारी हूँ, आपने इतना हृदय को छूने वाला फ़ोन कॉल किया, एक मैसेज मुझे दिया। मुझे विश्वास है कि मेरे देशवासी भी गरीब के साथ ऐसा व्यवहार करने की आदत होगी तो ज़रूर छोड़ देंगे।